Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं उमरजीत। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सिक्सटी सेवन्थ BPSC के एग्जाम डेट को लेकर, री एग्जाम डेट को लेकर। तो आप सभी लोगों को पता है कि आज जो है महाआंदोलन जो है वो था, बहुत सारे कैंडिडेट जो है यहाँ पर भाग लिए। और यहाँ पर क्या है कि आज जो है बिहार बंद, बिहार बंद का मतलब ये था कि जितने भी कैंडिडेट जो हैं, मतलब जितने भी टीचर BPSC की कोचिंग चलाते हैं, उन सभी लोगों को जो है कोचिंग बंद करके इस महाआंदोलन में जो है वो शामिल होना था। आप सभी लोगों को पता है कि आंदोलन करने का रीज़न यही था। पहला रीज़न ये था कि BPSC का जो एग्ज़ाम है वो जो है वो एग्ज़ाम वन शिफ्ट में जो है वो कंडक्ट कराया जाए। और दूसरा रीज़न ये था कि जो परसेंटाइल वाला BPSC ने नया खेल रचने के लिए लाया, भ्रष्टाचार को जन्म देने के लिए, वो जो है वो समाप्त किया जाए। तो उसी को लेकर जो है वो यहाँ पर धरना था। तो यहाँ पर अपडेट यही है कि BPSC ने अभी तक जो अपना तानाशाही आदेश जो दिया है, जो कि बीस और बाईस को एग्जाम डे एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए विथ परसेंटाइल, तो यहाँ पर जो है BPSC को तो आदेश जो है वापस लेना ही पड़ेगा। लेकिन अभी तक जो है आदेश या फिर कुछ भी जो है BPSC ने अपने जो एग्जाम है, परसेंटाइल का मैटर है, उसमें जो है कुछ भी बदलाव नहीं किया गया। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे कैंडिडेट जो हैं यहाँ पर गए हैं। आप अभी तक भी नहीं गए हैं तो फिर जो है वो आप जाइए, यहाँ पर जो है वो शामिल हुए। नॉर्मल सी बात है, आप सभी लोगों को पता है कि जैसे कोई भी आंदोलन होता है, फिर जो कुछ भी होता है, तो गवर्नमेंट जब हारती है, आयोग हारता है, तो वो अपने आगे जो है पुलिस को करता है। और इसी तरीके से यहाँ पर भी जो है वही किया गया, पुलिस को किया किया गया। और बहुत सारे जो अभ्यर्थी थे, चाहे मेल हो या फिर फीमेल हो, सभी लोगों को जो है वो लाठीचार्ज किया गया, जो कि बहुत ही गलत है। जिस तरीके से फीमेल लोगों को लाठीचार्ज किया गया, उनको मारा पीटा गया। फिर फिर जो छा, मतलब छात्र नेता थे दिलीप कुमार, उनको जो है अरेस्ट किया गया। और यहाँ पर क्या है कि देखिए आंदोलन आपका समाप्त होने वाला नहीं है, इतना आसान नहीं है कि मतलब BPSC के जो चेयरमैन साहब हैं नोटिस जारी कर दें कि हम 20 और 22 को एग्जाम कंडक्ट कराएंगे, विथ परसेंटाइल एग्जाम हम लेंगे, तो आपका हो ही जाएगा, ऐसा नहीं है। सबको जो है वो धरना करने का जो है वो अधिकार है, सबको अधिकार मिला हुआ है, सभी कैंडिडेट अपना धरना देंगे। और कहीं ना कहीं इस तरीके से लाठीचार्ज हुआ है और आज बहुत अच्छे तरीके से जो है वो आपका आंदोलन हुआ है। बहुत सारे कैंडिडेट जो है इस आंदोलन में जो है वो शामिल हुए हैं। तो ये जो है वो आपके जो उप मुख्यमंत्री हैं, कहीं ना कहीं देखिए यहाँ पर क्या है कि बिहार में अभी नई नई गवर्नमेंट बनी है और आपने देखा होगा कि जो बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं सबसे ज़्यादा नज़र में वही रहते हैं, क्योंकि जो मुख्यमंत्री नज़र में हैं, क्योंकि जो मुख्यमंत्री हैं वो तो पहले भी जो है वो मुख्यमंत्री थे, इसके पहले भी सरकार में। तो यहाँ पर जो नए उप मुख्यमंत्री बने हैं इनसे जो है बहुत सारे लोगों का उम्मीद था, क्योंकि आपने देखा होगा कि नई वैकेंसी लाना और जितने भी भर्तियां हैं बहुत अच्छे तरीके से उसको कंप्लीट करना, फिर जो कुछ भी बदलाव है उसको बहुत अच्छे तरीके से करना। तो यहाँ पर जो है दो मैटर कहीं ना कहीं अभी फ़िलहाल में उनके उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री जो तेजस्वी यादव हैं उनके बनते जो है दो मैटर हुआ। एक आपको आपने देखा होगा कि सातवें चरण की मांग को लेकर जिस तरीके से पटना के एडीएम मारे थे, मारपीट किए थे, फिर उसके बाद जो है वो कहीं ना कहीं दूसरा आपका ट्रेंड यही है कि BPSC अभ्यर्थियों को जो है इस तरीके से बहुत बुरे तरीके से जो है वो मारा गया, जो कि मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट को जो है बहुत बुरे तरीके से। और यहाँ पर जो छात्र नेता हैं दिलीप कुमार, इनको जो है अरेस्ट भी कर लिया गया है। तो अब देखिए अरेस्ट किया गया है वो तो छोड़ेंगे ही, लेकिन यहाँ पर क्या है कि आपका आंदोलन जो है वो समाप्त नहीं होने वाला है जब तक bpsc अपना तानाशाही आदेश जो है वापस नहीं ले पाती है। टाइम ले ले, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एग्जाम डेट जो है वो एक ही शिफ्ट में कराए। और जो आपका परसेंटाइल सिस्टम है, जो कि भ्रष्टाचार का नया मतलब एक तरीके से दरवाज़ा खोला जा रहा है उसके थ्रू, तो वो जो है वो समाप्त करे। तो यही अपडेट है। अभी तक जो है वो बहुत सारे कैंडिडेट जो है वो गए और बहुत सारे आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जाते भी नहीं हैं, जो कि ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत दूर से, पटना में ही बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो लगभग जो है वो बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो मतलब bpsc की तैयारी जो है वो करते हैं। तो बहुत सारे लोग नहीं गए, लेकिन बहुत सारे लोग गए भी, तो जो गए उनको थैंक यू। और इस तरीके से आप कहीं ना कहीं आंदोलन में आप इस तरीके से भाग लिए। देखिए, पुलिस ने लाठीचार्ज किया है तो नॉर्मल सी बात है, गवर्नमेंट जो bpsc के आयोग के चेयरमैन हैं उनके ऊपर प्रभाव पड़ा है, तभी जो है लाठीचार्ज हुआ है, अन्यथा इस तरीके से नहीं होता। तो देखिए अब क्या होता है, कुछ बदलाव होता है या फिर डिस्कस करते हैं या फिर जो कुछ भी करते हैं। हालांकि नोटिस तो जारी कर दिए हैं कि हम 20 और 22 को एग्जाम लेंगे, बाकी वो देखिए कोई बड़ा नहीं है, उसमें जो है कोई डेट जो है वो नहीं दिया गया है, तो कभी भी बदलाव किया जा सकता है। बस यही थोड़ा सा लिखेंगे कि अपरिहार्य कारणों से जो है वो स्थगित किया जाता है। बाकी जो कोई भी अपडेट होता है हम शेयर कर देंगे। अभी तक आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो बिल्कुल कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, जो कोई भी अपडेट होता है वो हम शेयर कर देंगे। Thank you.